हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम विज्ञान के उन प्रश्नों को हल करेंगे जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। फ्रेंड्स, आज हम विज्ञान में भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान एवं जीव विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल करेंगे जो आपके पेपर में फ्रेंड्स गारंटी देते हैं कि यही प्रश्न जो आज करवाने वाले हैं, यही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में आएगा। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, यदि आप वीडियो को अंत तक देखते हैं तो आप सत्तर नंबर बिल्कुल आपका पक्का होगा, ठीक है। आज उन प्रश्नों को कराएंगे जो आपके पूरे किताब का निचोड़ होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये पूरे किताब का निचोड़ होगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, चलिए अब हल करते हैं। तो आपके सामने ये पहले नंबर का प्रश्न है, यहाँ देख सकते हैं आप कि एक व्यक्ति अपने चश्मे में 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस उपयोग करता है, इस लेंस की क्षमता होगी। ये फ्रेंड्स आपको हम लिखित दे देते हैं कि वीवीआई प्रश्न है, आपके पेपर में फोकस दूरी और क्षमता से संबंधित प्रश्न हंड्रेड परसेंटेज आएगा। और इस प्रश्न को देखिए, आपको समझा के बताते हैं कि इस प्रश्न को आप कैसे लगा सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे दिया है आपका 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी दिया है, आपको क्षमता, लेंस की क्षमता पूछ रहा है। देखिए फ्रेंड्स, लेंस की क्षमता को हम पी से दिखाते हैं, पी इक्वल टू होता है। देखिए फ्रेंड्स, जब यहाँ पे आपका सेंटीमीटर में देगा तो यहाँ पे लेंगे आप सौ बटा के एफ, ठीक है। तब ये जाके आपका यदि फोकस दूरी मीट-, सेंटीमीटर में देता है तो ये लेना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपका सौ दिया है, एफ का मान कितना है बीस, तो यहाँ पे बीस ले लीजिए। देखिए कितना बार में कटेगा, पाँच बार। अब देखिए फ्रेंड्स, ये पाँच आया। चलिए ऑप्शन दिखाते हैं, माइनस पाँच, डी का मतलब होता है डायोप्टर और क्षमता का मात्रक होता है डायोप्टर, ठीक है। माइनस पाँच डी प्लस पाँच D plus two D minus two D. अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आंसर तो आपका पाँच आया है, यहाँ पे माइनस पाँच डी दिया है, यहाँ प्लस पाँच डी दिया है। अब कौन सा लगाएंगे आप आंसर? देखिए फ्रेंड्स, अब आप प्रश्न को ध्यान से पढ़िएगा। यहाँ पे लिखा है उत्तल लेंस, तो फ्रेंड्स जब उत्तल लेंस कहेगा, ठीक है, उत्तल लेंस, ठीक है, एक उत्तल लेंस होता है, एक अवतल लेंस होता है। यहाँ पे कंसेप्ट सीख लीजिए फ्रेंड्स, अवतल लेंस, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, जब उत्तल लेंस कहेगा तो इसकी जो क्षमता होती है, इसकी जो क्षमता होती है, ठीक है, उत्तल लेंस की क्षमता प्लस होती है, अवतल लेंस की क्षमता माइनस होती है। तो यहाँ पे पाँच दिया है तो आपका क्या आ जाएगा, प्लस पाँच आ गया। इसलिए कि यहाँ पे प्रश्न में उत्तल लेंस पूछा है, उत्तल लेंस की क्षमता क्या होता है, प्लस। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स, बी वाला ऑप्शन सही होगा। तो फ्रेंड्स सभी प्रश्नों को आपको इसी प्रकार से कंसेप्चुअल समझाएंगे और सभी प्रश्नों को हल करके बताएंगे, जिससे आपको बोर्ड के एग्जाम में किसी प्रकार का प्रॉब्लम ना हो। चलिए फ्रेंड्स अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि दृश्य प्रकाश का तरंग दैर्ध्य परास में होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ जो दृश्य प्रकाश का मतलब होता है कि उस प्रकाश को जिसको हम आंखों से देख सकते हैं उसका तरंग दैर्ध्य परास कितना है, ठीक है। तो इसका तरंग दैर्ध्य बताना है फ्रेंड्स कि इसका कितना, कौन सा ऑप्शन होगा, जिसका ऑप्शन आपको पहले से पता होगा उसको कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। यहाँ पे चार ऑप्शन है जिसमें से आपका सही है बी वाला 400 से लेके 800 नैनोमीटर होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि किस रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है। तो देखिए ऑप्शन है बैगनी, नीला, पीला, लाल। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर प्रकीर्णन सबसे कम किसका होता है, तो यहाँ पे दो कंसेप्ट बताते हैं, आप याद रखिएगा। यहाँ पे पूछता है प्रकीर्णन, ठीक है, प्रकीर्णन तो यहाँ पे दिया है कि किसका, देखिए तो पहले लिख लीजिए अधिक और एक तरफ लिखिए लाल, ठीक है। यहाँ पे पूरा समझ लीजिए। एक तो ये पूछता है, एक पूछता है आपका कि इसमें देखिए प्रकीर्णन किसका कम होगा, तो यहाँ पे सबसे कम जो होता है, सबसे अधिक किसका होता है, बैगनी का होता है, बैगनी। और कम किसका होता है, यहाँ पे कम लिख लीजिए, कम किसका होता है, लाल का होता है। तो ठीक है, दोनों क्वेश्चन को साथ में याद रखिएगा। तो कम किसका होगा फ्रेंड्स, तो डी ऑप्शन सही होगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि एम्पियर सेकेंड मात्रक है। देखिए फ्रेंड्स एम्पियर सेकेंड का है तो यहाँ पे पहले क्यू बराबर होता है I T, और यहाँ आई का मतलब होता है यानी यहाँ धारा है, धारा का मात्रक क्या होता है आपका, एम्पियर होता है, एम्पियर, और टी का मतलब सेकेंड, सेकेंड। तो फ्रेंड्स ये किसका मात्रक है, क्यू, क्यू मतलब होता है आवेश, किसम, किसका मात्रक हुआ फ्रेंड्स, आवेश का। तो आवेश का मात्रक क्या हुआ आपका, एम्पियर सेकेंड। तो इसका सही जवाब किसका होगा कि एम्पियर सेकेंड किसका मात्रक है, तो आवेश का है। तो इसका सही जवाब होगा सी। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि एक वैद्युत बल्ब पर 250 वोल्ट एवं 100 वाट अंकित है, उसके तंतु का प्रतिरोध होगा। तो प्रतिरोध आपको बताना है। देखिए यहाँ पे जब प्रतिरोध बताना है तो यहाँ पे वोल्टेज भी दिया है और यहाँ पे शक्ति क्या दिया है, वाट में दिया है। तो देखिए इसका फार्मूला क्या होगा, P equal to V square upon R. यहाँ देखिए प्रतिरोध आर का मान पता करना, आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर अपान पी। ठीक है, अब मान रख लीजिए। देखिए भी का मान कितना है, 250 का स्क्वायर और बटा के पी का मान कितना है, 100 है, तो 100 कर लीजिए। अब इसी को हल कीजिए, देखिए कैसे हल करेंगे। 250 स्क्वायर का मतलब दो बार इसका गुणा होगा और बटा कितना हो जाएगा 100, एक जीरो से एक जीरो कटेगा, एक जीरो से एक जीरो, पच्चीस का पच्चीस में करेंगे कितना होगा, 625 हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स आया है आपका 625। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन कौन सा सही है, तो यहाँ पे इसका सही जवाब होगा बी, 625। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने छठा नंबर का सवाल है कि वैद्युत शक्ति का सूत्र होता है। तो वैद्युत शक्ति का सूत्र पी इक्वल टू क्या होता है फ्रेंड्स, वी आई होता है। तो इसमें चलिए ऑप्शन में देख लीजिए, V P equal to V I कहाँ पे है, तो इसका सही जवाब होगा सी। ठीक है, आपके सामने अगला सवाल है कि वेबर किस राशि का मात्रक है? तो फ्रेंड्स जो वेबर किस राशि का मात्रक है, तो यहाँ पे याद रखिए जो फ्लक्स होता है, फ्लक्स, ठीक है, फ्लक्स, फ्लक्स को फाइव से दिखाते हैं और फ्लक्स का मात्रक क्या होता है, वेबर होता है, ठीक है। अब चलिए ऑप्शन में देख लेते हैं कि ऑप्शन में कहाँ पे है चुंबकीय फ्लक्स। देखिए आपका बी वाला सही है इसका जवाब। तो वेबर किस राशि का मात्रक है फ्रेंड्स? तो चुंबकीय फ्लक्स का है। आपके सामने अगला सवाल है कि भारतवर्ष में एसी आवृत्ति, एसी मतलब होता है प्रत्यावर्ती धारा, है ना, एसी का मतलब होता है अल्टरनेटिव करंट, जिसका हिंदी होता है प्रत्यावर्ती धारा की आवृत्ति। तो फ्रेंड्स देखिए एसी का मतलब जो हमारे घर में सप्लाई यूज करते हैं, ठीक है, जो विद्युत यूज करते हैं वो क्या होता है, एसी सप्लाई होता है, ठीक है। तो जो एसी सप्लाई होता है, जो फ्रीक्वेंसी आवृत्ति होता है जो हमारे घर में यूज होता है पचास हर्ट्स का होता है, तो इसका सही जवाब होगा पचास हर्ट्स, ठीक है। तो प्रत्यावर्ती धारा की आवृत्ति क्या है आपका, पचास हर्ट्स है, इसको डायरेक्ट याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल है कि किसी दिए गए धातु के तार की वैद्युत प्रतिरोधकता निर्भर करती है, ठीक है। देखिए अब वैद्युत प्रतिरोधकता किस पर निर्भर करती है, देखिए आर इक्वल टू फार्मूला होता है रो एल अपान ए होता है, इसको डायरेक्ट याद रखिएगा। यहाँ पे जो ये रो है, रो को ही क्या बोलते हैं, वैद्युत प्रतिरोधकता। और रो जो निर्भर करता है ना सिर्फ तार के पदार्थ पर निर्भर करता है, जो रो निर्भर करता है तार के पदार्थ पर। तो यहाँ ऑप्शन देख लीजिए, तार की लंबाई पर, तार की मोटाई पर, तार के पदार्थ पर, तार की आकृति पर। फ्रेंड जो प्रतिरोधकता होता है इसे डायरेक्ट याद रखिएगा, ये केवल तार के पदार्थ पर निर्भर करता है, तो इसका सही जवाब होगा सी। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके नम, आपके सामने अगला सवाल है कि एक वस्तु उत्तल लेंस के सामने टू एफ दूरी पर रखी है तो लेंस से उसका प्रतिबिंब बनेगा। देखिए फ्रेंड्स जब लेंस पर जो होता है, लेंस में हम जब टू एफ दूरी पर किसी वस्तु को रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब टू एफ पर ही बनता है, तो इसका सही जवाब होगा टू एफ पर, ठीक है। एक वस्तु उत्तल लेंस के सामने टू एफ दूरी पर रखा है तो उसका प्रतिबिंब किस पर बनेगा, टू एफ पर ही बनेगा। इसको सीधे आप याद रखिएगा, कहाँ बनेगा फ्रेंड्स, टू एफ पर बनेगा, ठीक है। अगला नंबर सवाल है वीवीआई प्रश्न। जितने प्रश्न आपको करा रहे हैं फ्रेंड्स आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखिए अगला सवाल है कि जंग का रासायनिक सूत्र होता है, जंग का रासायनिक सूत्र क्या होता है फ्रेंड्स, जिसका ऑप्शन है F E C O three, F E two O three, F E two O three dot X H two O, F E C O three dot X H two O. तो फ्रेंड्स जंग का जो रासायनिक सूत्र होता है ये होता है F E two O three dot X H two O. तो इसका सही जवाब होगा सी, ठीक है। इसको डायरेक्ट आप याद रखिएगा। आपके सामने ये अगला सवाल है, यहाँ पे देख सकते आप हैं कि एक विलयन में हाइड्रोजन का, हाइड्रोजन आयन का सांद्रण एक गुणे दस माइनस सात मोल प्रति लीटर है, विलयन का पीएच मान होगा। देखिए फ्रेंड्स इसको लगाने का तरीका दूसरा है, लेकिन जब ये ऑप्शन में देगा ना तो इसको कैसे आप लगाएंगे, टिक्स लगाइए। देखिए यहाँ पे बस देखिए कौन सा आयन दिया है, हाइड्रोजन आयन का सांद्रण दिया है। हाइड्रोजन आयन का मतलब होता है H प्लस आयन दिया है, और जब H प्लस आयन देगा और विलयन का पीएच मान पूछेगा ना, तो जो इस पे घात रहेगा उसी को बताइएगा। लेकिन आपको बताना क्या है कि इसके चिन्ह के अपोजिट बताना है। यहाँ पे माइनस सात घात रहेगा तो प्लस सात घात आंसर हो जाएगा, यदि प्लस सात घात रहेगा आंसर, प्लस सात घात रहेगा तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस सात घात दिया है तो प्लस में इसका क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन सही होगा। इसको आप ट्रिक से लगाइएगा। यदि हाइड्रोजन आयन दिया होगा और उसका पीएच मान पूछ रहा होगा तो जो यहाँ पे घात रहेगा ना उसी को बताना है, लेकिन माइनस सात दिया रहेगा तो आंसर आपका प्लस सात में बताइएगा, यदि प्लस सात में दिया है तो आंसर माइनस सात में बताइएगा, ठीक है। तो इसका सही जवाब होगा सात। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला सवाल है कि मिश्र धातु कांसा में बना होता है। देखिए फ्रेंड्स, इसको आप ट्रिक से कैसे याद रखेंगे, ये आपके सामने ऑप्शन है, चारों ऑप्शन को आप देख सकते हैं। पहला ऑप्शन है कि सी you copper और टीन दिया है, कॉपर और जिंक दिया है, एल्युमिनियम जिंक दिया है, जिंक और टीन दिया है। देखिए फ्रेंड्स, जब कांसा दिया है ना तो इसको ट्रिक से कैसे याद रखेंगे। देखिए का से हो जाएगा कॉपर, और कॉपर को दिखाते हैं सी यू से, सा से हो जाएगा सा मतलब होता है यस, यस से दिखाइए सा, और यस एन जोड़ दीजिए। ट्रिक से बस देखिए, का मतलब कॉपर, सा से आप याद रखते हैं यस एन, ठीक है, सा से याद रखिए, सा से स, स कर देंगे, इसमें देख लीजिए स, तो सी यू और एस एन कहाँ पे दिया है वही वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, तो इसका सही जवाब होगा ए। तो फ्रेंड्स कुछ चीज़ों को आप ट्रिक के माध्यम से भी याद रख सकते हैं। आपके सामने अगला सवाल है, यहाँ पे देख सकते हैं कि साबुन में झाग उत्पन्न करने वाला पदार्थ, इसको डायरेक्ट याद रखिएगा फ्रेंड्स, जो साबुन जो होता है उसमें झाग उत्पन्न करने के लिए कौन सा पदार्थ मिलाया जाता है, तो वो होता है रेजिन। तो इसका सही जवाब होगा रेजिन। रेजिन यदि हम रेजिन मिला देते हैं तो साबुन में झाग उत्पन्न होता है, ठीक है। तो इसको, इस सवाल को डायरेक्ट आप याद रखिएगा, ठीक है, कि साबुन में झाग उत्पन्न करने के लिए कौन सा पदार्थ मिलाते हैं, तो रेजिन मिलाते हैं। आपके सामने अगला सवाल है कि कौन अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व है। वीवीआई प्रश्न है फ्रेंड्स, इसको अभी आप साथ में याद रखिएगा कि कौन अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व है, जिसका ऑप्शन है, चार ऑप्शन आपके सामने है, निकिल या देखिए निकिल है, आ, या फ्लोरीन है, आर्गन है, ब्रोमीन है। तो इसमें से फ्रेंड्स इसका सही जवाब आप बताइए, तो इसका सही जवाब होगा आर्गन। तो इसका सही जवाब क्या होगा कि सबसे अधिक इन चारों ऑप्शनों में सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व कौन है, आर्गन है, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला सवाल है कि जठर रस स्रावित होता है, यानी जठर रस कहाँ से स्रावित होता है? ऑप्शन है अग्न्याशय से, पित्ताशय से, अमाशय से या यकृत से। तो फ्रेंड जो जठर रस होता है आपका वो होता है अमाशय से, ठीक है। तो जठर रस कहाँ स्रावित होता है? अमाशय से। तो इसका सही जवाब होगा अमाशय। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि इस फिग्मोमैनोमीटर से नापते हैं। देखिए फ्रेंड्स इसको डायरेक्ट याद रखिएगा, इस फिग्मोमैनोमीटर से दाब को मापा जाता है, ठीक है। इस फिग्मोमै स्फिग्मोमैनोमीटर से क्या नापते हैं फ्रेंड्स? दाब को। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ ऑप्शन के अनुसार क्या हो जाएगा? रुधिर दाब। तो इसका सही जवाब होगा रुधिर दाब। स्फिग्मोमैनोमीटर से क्या नापते हैं फ्रेंड्स? रुधिर के दाब को मापते हैं। ठीक है, चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने ये अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देख सकते हैं कि मनुष्यों में पाए जाने वाली मिश्रित ग्रंथि है। अब देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया है और इसमें से बताना है आपको कि इसमें से मिश्रित ग्रंथि कौन है। जैसे देखिए यहाँ पे पिट्यूटरी ग्रंथि दिया है, थायराइड ग्रंथि दिया है, अग्न्याशय ग्रंथि है या एड्रिनल ग्रंथि। तो मिश्रित जो ग्रंथि है फ्रेंड्स उसे हम कहते हैं अग्न्याशय ग्रंथि। तो इसका सही जवाब होगा सी। तो मनुष्यों में पाए जाने वाली मिश्रित ग्रंथि को क्या कहते हैं हम हैं? अग्न्याशय ग्रंथि। आपके सामने फ्रेंड्स अगला नंबर का सवाल है कि कायिक जनन है। अब बताना है आपको कायिक जनन क्या है? अलैंगिक जनन है, लैंगिक जनन है, या ये दोनों हैं, या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स जो कायिक जनन होता है आपका ना, ये यह एक अलैंगिक जनन कहलाता है। तो कायिक जनन क्या है फ्रेंड्स? एक अलैंगिक जनन है। तो इसका सही जवाब होगा अलैंगिक जनन। तो कायिक जनन क्या है फ्रेंड्स? अलैंगिक जनन है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि विकास के दृष्टिकोण से मानव से सबसे निकटवर्ती है। ठीक है, बंदर है, चमगादड़ है, खरगोश है, चिंपैंजी है। ठीक है, तो देखिए मानव का जो विकास हुआ था ना, तो सबसे पहले किसमें देखा गया था? बंदर में देखा गया था या चमगादड़ में देखा गया था या खरगोश में या चिंपैंजी में। देखिए फ्रेंड्स चिंपैंजी एक नाम का बंदर था, उसी में देखा गया था। तो मानव का जो विकास है ना, उसका निकटवर्ती जब देखा जाए, मानव में सबसे ज़्यादा अधिक निकटवर्ती विकास को किसमें हुआ था? चिंपैंजी में हुआ था। ठीक है, तो इसका सही जवाब होगा आपका चिंपैंजी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके मोस्ट इम्पॉर्टेंट महत्वपूर्ण प्रश्न कंप्लीट होते हुए। इसी प्रकार का हम डेली आप लोगों के लिए वीडियो मैथ के हुए या विज्ञान के हुए बहुविकल्पीय अति लघुत्तरीय प्रश्न या दीर्घोत्तरीय प्रश्न का वीडियो अपलोड करते रहते हैं, जो आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए फ्रेंड्स हूबहू प्रश्न छपेंगे। ठीक है, तो इन सभी प्रश्नों को आप ज़रूर देखिएगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।